देखो सरकार ना ये भी निरेडर ले लिया अगर आप चार साल के लिए इंडियन आर्मी में भरती हो जा रहे हो तो चार साल के बाद रिटायर होने पर आपको कहा ड्यूटी मिलेगी अभी देखो ये अमारे उत्तर परदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी है और इनके ट्वीटर पर ट्वीट किया गया है अभी ज्यादा टाइम नहीं हुआ है अभी तो ये गंटा हुआ है ये ट्वीट किया है कि मा भारती की सेवा के उपरांत अगनी बीरो को यूपी गवर्मेंट परदेश पुलीस एवं समबंदित अन्य सेवाओं में प्रातिमिक्ता परदान की करेगी यूवाओं के उन्नेयन एवं उनके सुरच्छित भविशे के लिए बाजबा डबल इंजन की सरकार सतत समर्पित वह पूड़ प्रतिबंद है ये देख लिया ज़या तो नामी नहीं पसंद है भाई फिर वो लोग इंडियन आर्मी की तैयारी कहां से करेंगे हमारे डेस की सेना कहां से मजबूत होगी यार देखो अब कली से मैं स्टेटस देख रहा था अभी खुद मैं जैसे मेरे मुबाइल पर मैं देख रहा था ना सो डेढ़ सब लोग बस एकी स्टेटस लगा थे उसमें तीन लोग का फोटो लगा कर और उस पर पाता हो गया होगा कि वी पता हो गया होगा, कि किनका फोटो उसमें लगा ठीक है न सब लोग रिप रीप लिख रहे थे, और सितनी लोग बुह इंडियन एक भी उगा खुस नहीं है आखिर ऐसा क्यों किया जा रहा है यार सुनने में आ रहा है जो इसके उपर वीडियो बना रहा है इसके उपर आवाज उठा रहा है उसको बहुत ज्यादा प्रेसर दिया जा रहा है और वो भी सिविलियन के तरफ से नहीं पूलिस वालों के तरफ यह सही नहीं है, जिस दिन युगार रोड पर उतर गए ना, उस दिन संभालना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, अभी तो अपना जो राय है, वो तो देही रहे हो, कोई नीज रिपोर्टर ये सवाल किया है, सब कि भाई एज में क्यों नहीं छुट मिला है, लाखो लोग बरती किया जाएगा, पूरे भारत में, दो साल के बाद लाखो लोग आउर ओपररेज हो जाएंगे, उनको फिर से बरती किया जाएगा, नहीं किया जाएगा, तो फिर ऐसा क्यों बोला जा रहा है? मतलब बेरोजगारी खतम हो जाएगा, पूरे भारत के लिए सिर्फ 40,000 को भरती करोगे वो भी एक साल नाई दो दो साल उसके बाद से फिर बढ़ाओगे पांस-पांस लोग को बढ़ाओगे और यहां लाखो को डोलोग तैयारी में लगे हुए तो कहां से बेरोजगारी खतम होगा और जादे बेरोजगारी बर जाएगा ठीक है न अब आप लोग सोचना यार जो भाई मर मर के तीन साल एंसिसी करता था अब आगे से कोई एंसिसी करना चाहेगा कोई नहीं करना चाहेगा यार मैं आज ही लिख दे रहा हूं अगर इसकूल में एंसिसी का पचास सीट आएगा न तो बहुत जाएंगे सब तो सिर्फ दोस लोग भरती देख यार इसको पता है क्या बना दिया है सब इसको मजदूरी जैसे मजदूरी करने जाओगे और चार सल मजदूरी करके चले आओगे ठीक ना तो के उपरा आगे क्या करना आए आप सभी लोग को एक जूट होना पड़ेगा इसमें आप लोग विवाद नहीं करना ठीक ना अधाँ